Hello my dear students of 8th class, बिटा जी आज तो आटा state level दा जड़ा third quiz हो गया है Very important ते law जी ओधा solution आपा ताड़ना discuss कर दें आजी पहला हैगा जी तो आटा जड़ा state level दा quiz है ओधा solution ते पाग उड़े चुत आटे एक नमबर दे प्रशन आयने प्रशन पहला सी की hate लिखिया विचो किस वाक तुनी दी अवरती कटो कट हों दी संभावना है छोटी लड़की दी, छोटे लड़के दी, आदमी दी, औरत दी वोईस of which of the following is likely to have minimum frequency ता बिटा जी, baby girl, baby boy, a man or a woman ता एदा उत्तर की है जी, a man, आदमी दी, ठीक है जी अगला कोश्चन है, तुनी खला विच संचारित नहीं हो सकदी ठीक गल्थ, sound cannot travel in vacuum, तो अनू पता है जी, sound नू ट्रेवल करना लिए माध्यम चाहिता है, कोई भी माध्यम होना चाहिता है तो एदा मतलब जडी vacuum है, जडी sound है, जडी sound है, उसंचारित नहीं हो सकदी तो एस statement बिल्कुल ठीक है, यानि this statement is true, ठीक है जी अवर्ती दा मात्रक की है, dash है, the unit of the frequency is पेटा जी, अवर्ती दा मात्रक, hertz है, की है जी, hertz, ठीक है जी, अवर्ती दा मात्रक, hertz है, ठीक है जी, hertz ठीक है जी, अगे गल कर दें आपा, ओध कोशन सी तो अड़ा, किसे वस्तु द्वारा, एक डोलन नू पूरा करल लई, लगे गए समय नू, dash केंदेने Ond चल्जान चल्ण पेटा जी, अवर्त काल, ठीक है जी, उसनो केदेने आजी, अवर्त काल, ठीक है जी, उसनो केदेने अवर्त काल, ओर इंग्लिश जो उसनो की कहनने आज सॉन… हमेशा कदे कदे विशेश आलता विच कदे नहीं बिटा जी तो अनू बहुत वरी अपा एप प्रसीज़ दसे है संतल दर्पन ते तो अड़ी जदो इंसिडेंट रहे ते रिफ्लेक्टेट रहे आंदी है ए सेंटन सो नॉर्मल है ए ता डबंदा आई आपतन कोन ते आ ता ड द्वारा बनाया गया प्रतिबेंब हुंदा है제가 własi darpan ते पिछ्षे वर्ड़ आपासी darpan दे पिछ्षे वस्तू दे कार दे बराबर वास्तविक darpan दे दलुत्ते वड़ आपपान दे पिछ्षे वस्तू दे कार दे बराबर Image formed by the plain mirror is Virtual behind the mirror and enlarged, Virtual Behind the mirror and some size of object, Real at the surface of mirror real behind the mirror and same size of the object ता बिटाजी जोड़ा तोड़ा सम्तल दरपन हुन्दा है ओ दी जड़ी image हुन्दी है ओ सब तो पहले अबासी हुन्दी है दरपन दे पिछे हुन्दी है ते वस्तू दे अकार दे ब्रापर हुन्दी है ता इस virtual behind the mirror and same size of the object एक सम्तल दरपन दे सामने एक मीटर दूर खलोता एक व्यक्ती अपने प्रतिबिम्ब तोड़ डैश मीटर दूरी ते दिखाई दिनता है ता बिटाजी तो अनुपित्ता सी कि मैं तो अनुबार बार कहा रही सी किया दरपन है अगर इत्थे वस्तू एक मीटर खड़ा है तो ओधी जड़ा प्रतिबिम्ब है ओभी एक मीटर दूरी ते बनेगा यानि ये टोटल डिस्टंस किना हो गया जी टू मीटर और साड़ा आंसर किना आजेगा टू अपर्सन वान मीटर इन दे फ्रंट अफ प्लें विरर सीम्स तो बी टू मीटर अवे फ्रॉम इस इमेज दसो कि गत्ते दी सता तो केड़ा परवर्तन होंदा है नेम दे टाइप परवर्तन नेम इत परवर्तन खिलर्वा परवर्तन regular reflection diffuse reflection तब बेटा जी गत्ते दी सता तो तो बीता है क्यों खिलर्वा परवर्तन होंदा है क्यों घ्लरवा परवर्तन होंदा है करी कार्णबों तो आनेम ताव्य करके जड़ा त NBC है जड़ी reflection है वो regular नहीं हो पांदी नियमत नहीं हो पांदी बिटा जी इतो बाद पाग एड़े दे वेच तो आड़े जड़े दो नबर दे question सी बहती important सी पहला question है एड़े साजा विच उस पाग नूप चानो जो तुनी पैदा करन लई कमपन करता है टोल सितार बंसरी टोलक सितार के फ्लूट तब बिटा जी तो आनूपता है कि टोल दे केड़े पाग करके जड़ी है वो कमपन पैदा हुंदी है basically कसी होई जड़ी चिल्ली है उस दे करके कसी होई चिल्ली दे करके और सितार दे केड़े पाग तो पैंदी है जी किदे करके कसी होई तार करके ते बंसरी जड़ी है वो हवा स्तंब करके ढसरी की है हवा स्तंब करके इंगलिश चापा कह सक दे है ढॉल डे कीडे पाट करके जड़ी है वो है STRETCHED MEMBRANE करके ठीक है जी सितार दे केड़े करके string। तूसी देख्याग ना जड़ी स्ट्रेंग वजदी है ठीक है ना जड़ी उत्ते तारा लगियों दिया है ते फ्लूट दीजे गल करा एर कॉलम्स फ्लूट दे विच बिटा बंसुरी दे विचे तुसी किनी वरी देख्या होल जुन देने आना दाट इस बेसिकली हवास तंप एर कॉलम्स ठीक है जी चलो टैंथ कोशन दी कल कर दिया एक पैंडूलम चार सेकिंड विच चाली बार डोलन कर दा है इस दा अवर्त काल अथे अवर्ती पता करो अपैंडूलम उसलेट 40 टाइमस इन 4 सेकंड फाइं टाइम पीरेड एंड फिक के देन्या टाइम पीरेड एंड फिकंसी ठीक है जी फिकेंसी दा फॉर्मूला की हुंदा है डिया स्टूडेंट से पहले मैं तो डेली ए नुमारिकल्स ओल्व करा जड़ा फ्रिकंसी दा फॉर्मूला हुंदा है यानि की तो नुए पता है कि कुल जडे डोलना दी सानू क किन्नी डोलना दी जड़ी है, गिंती दिती गई है, वो गिंती दिती है, चाली, ठीक है, डोलना दी किन्नी गिंती दिती है, चाली, ठीक है, हुन डोलना लई कुल समा किन्ना लगा, जड़ा है, कुल समा, कुल समा किन्ना लगा, ते वो लगा जी 4 सेकंड, किन्ना समा लगा ज That is the formula that is डोलना दी गंती number of oscillations ठीक है जिन्हों आपा कह देन्ये बंझाबी च डोलनादी गंती ठीक है बटा बटा जडा है सम्ह ठीक है जी बटा की है जी सम्ह ते एस आणुपता डोलना दी गंती चाली है ते बटा सम्ह यानि it is equal to 10 10hz तो अनुमें 10 चुकी है, फ्रिकंसी ता जड़ा उनेट है, that is hertz ठीके जी ए तो बाद आवर्तकाल दी गल करिये तो टाइम पीरियड दी गल करिया ना, टाइम पीरियड दी, तो टाइम पीरियड दी जे मैं गल करां तो अडेनाल तो ओ गुंदा जी एक बटा अवरिती जन डोलना दी गिंती, चाली, डोलना ले लगा कुल समा, ओ की दे बराबर हो गया, चार सेकिंड दे तो डेट, ठीक है, अब रिती फ्रिकंसी is number of oscillation divided by time, तो अपा कड ले, what is time period, that is one over frequency, ठीक है जी, ए फॉर्बुले तुसी याद रख रहे हैं, चलो जी, अगला कोशन देख द उसी एक नमबर तुसी एदा परकाशी वरता रहे है, तो अनुस अब नुँ पता है कि ए वला जड़ा परकाशी वरता रहा है, what is this, this is basically reflection of light, जिनू अपा की कहा देने है, परकाश दा परावरतन, ठीक है जी, की कहा देने है, परकाश दा परावरतन, और इस दे नियम तुस of light ठीक है जी reflection of light और इस दे जड़े तुसी नियम लिखने सी वो तुसी की करने सी इस दे नियम तुसी लिखो that is पहला है की जड़ा पहला नियम तो ड़की है आदेखो पहला नियम तो नो मैं चितन कोई समझानी है आदेखो आपतित किरन परावर्तित किरन और इस नूँ अपा कहने है अभी नंब की कहने है अभी नंब दिस इस यूर आपतन कोई ठीक है और ए तो डाकी है ए तो डा है गाजी परावर्तन कोई ठीक है ए तो डाकी है गाजी परावर्तन कोई ठीक है परावर्तित कि रन? आते अभिलंप इको ही तालवेच हुन्दे हन दुज्जा जी आपतन कोन? आपतन कोन? हमेशा आपतन कोन? हमेशा परावर्तन कोन दे बराबर हुन्दा है? बराबर हुन्दा है ठीक है? आपतन कोन दा मान की हुन्दा है? बिटाजी देखो? इस अगल इंसिदेंस फ़रे इस रिफ्लेक्टेट रे इस अगल 90 दू दा इंसिदेंट रे यानि उन्हें की क्या है? आपतित किरन है तो मैं इदेर डाइग्राम सच बना के दखानी है उन्हें ए कया है? नबबे दा कोन बना रिये, यानि ये फुल एंगल कि दे बराबर है, नबबे दा, ते असी कडना ए ये बला एंगल, तो आनु पता है कि कोन आई जमा आर कि दे बराबर हुनदा है, नबबे डिगरी, ठीक है जी, और तुसी नू लेख सकते कि कोन आई is always equal to आर, ते एदा मतल दब तुसी ये दी value की कर सकते हो, 2 न lou 1 विचच, 2 नू तुसी की कर दो, 1 विच पार दो, ठीक है, एक विचछ, पार 2, ठीक है, तो तुसी की हो जेगा, आयी, जमा आयी, बराबर 50 डिगरी, 2 आयी, बराबर 90 डिगरी, ते कोन आयी बराबर कि आ गया, जी, 90 बटा 2, जीनू तो अड़ा हो गया, state test, the second last question and last question is, name the instrument shown in the figure, on which phenomena does it work, तब बिटा जी तो आनों पता है की है जी, ये, kleidoscope है, की है जी, ये, kleidoscope, और एक केडे principle ते work करदा है जी, दसों में नो, kleidoscope केडे principle ते work करदा है जी, बहु परावर्तन, जीन्हों आपा इंग्लिष च बेसिकली कहा देन्या, multiple reflections, की कहा देन्या जी, multiple reflections, ठीक है, पर काश लेसंसी तो अड़ा, this is kleidoscope, this is your, kleidoscope आपा कहा देन्या, basically, kleidoscope, ठीक है जी, ते एनू आपा कहा देन्या, kleidoscope, ठीक है, this is, जितना दोनू comfortable है, तुसी kleidoscope कह सकते हो, ठीक है जी, उत तो बाद, केडे ते work करदा है जी, ए करदा है जी, बहु परावर्तन ते work, और जिन्हों आपा इंग्लिष कहा देन्या, multiple reflections, की कहा देन्या जी, multiple reflections, बेटा जी, केडे केडे topic जेडे है, तो अडे, ये दे काट दिते गए हन, काफी topic तो अडे काट दिते गए हन, आख दा जेडा diagram है, टोटली काट दितना गया है, that is, 6.0 है, तो अडा, 8, 6.7 हाना, और 6.9, 6.10, ये सब कुछ काट देता गया, ले बस जो, जेडा की तुसी note करना है, ये weekly test सी, तो अडा होदा solution सी, और ये तुसी final paper ली भी इना थी तियारी करनी है, उमीद कर दियां की, आज दा lecture तो नो समझ आयागा, मिल दे अगले live lectures, till then goodbye, take care.